Good morning everyone, I am doctor Manish Jaiswal. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ में सेकेंड राउंड MBBS BDS counselling के बारे में। आप सभी को पता है कि cgdme द्वारा जो काउंसलिंग आयोजित की जा रही है काफ़ी विवादों में है और ये पहली बार नहीं है कि ऐसा ये कर रहे हैं। हर साल सेम कंडीशन सेम सिचुएशन पे यही सारी चीज़ें रिपीट होते आई हैं। आप 2022 2021 की भी काउंसलिंग का वीडियो हमारे चैनल पे देख सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि ये सेम जो प्रॉब्लम है ये हर साल रहा है। तीन तीन नोटिफिकेशन कल एक एक करके इन्होंने अपलोड किया अपने वेबसाइट पे। हम यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए जो Mop up round या Stray Vacancy Round का वेट कर रहे हैं। अब cgdme ये समझते हैं या डीएमई के जो मेंबर हैं जो काउंसलिंग आयोजित करा रहे हैं कि ये सब चीज़ें आम जनता के समझ में नहीं आएंगी। फैक्ट है, डेफिनेट सी बात है, नहीं आएंगी समझ में। आप मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकते। चीज़ें बिल्कुल क्लियर हैं। जिस उद्देश्य से आपने काउंसलिंग को डिले किया या लेट किया वो आपका उद्देश्य पूरा हो चुका है, ठीक है। तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई हो। जीएमई के वो सारे सदस्य जो काउंसलिंग आयोजित कर रहे थे और जो चाहते थे कि किसी तरीके से काउंसलिंग आखिरी स्टेज तक चला जाए और उनका जो भी, अ, सेटिंग है या जो कुछ भी है वो सारी चीज़ें पूरी हो सकें। वेल, तो एक नोटिफिकेशन ये है जिसमें ये दिखाया गया है, मैंने कहा था बार बार जब, अ, शेड्यूल आया तब भी मैंने आपको कहा था कि इ-, इस शेड्यूल पे बिल्कुल भरोसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि टाइम टाइम पे टाइम टेबल देना cgdme का काम है, पर किसी भी टाइम टेबल को फॉलो करना वो नहीं जानते, ठीक है। बहाने तो कुछ भी बनाए जा सकते हैं ऑलरेडी आपको, है ना। और अब इन, इसके अकॉर्डिंग इन्होंने जो सेकेंड राउंड की जो काउंसलिंग है उसके लिए प्रवेश का जो टाइम है उसको एक्सटेंड कर दिया है, है ना। और टाइम जो एक्सटेंड किया गया है 26 तक कर दिया गया, 26 सितंबर तक कर दिया गया है। 23, 24 और 25 सितंबर को रात को 8 बजे तक एडमिशन स्क्रूटनी का प्रोसेस होता रहेगा। अंतिम दिन 26 तारीख को ये शाम को 5 बजे तक होगा। अब सभी संस्थाएं जो है, अब इन्होंने बोल तो दिया है, इधर से ये सर्वर ही ब्लॉक कर देते, सर्वर ही डाउन कर देते हैं। कॉलेज वाले भी अपने स्तर पे क्या कर पाएंगे, बच्चे भटकते रहते हैं। जिस तरीके का धांधली या कहना चाहिए कि, अ, <clears throat> गड़बड़ी ये कर रहे हैं, है ना, वो पेरेंट्स के और हमारे भी समझ से बाहर है। हमने पूरा रूल बुक पढ़ा है और सिर्फ पहली बार ऐसा नहीं है कि हम वीडियो बना रहे हैं काउंसलिंग से रिलेटेड, है ना। रूल बुक पर सारा कुछ पढ़ा है, सारा कुछ अध्ययन किया है। तो अब तो मुझे कोई भी चीज़ बताने में भी ये डर लगता है कि ये चीज़ सही होगा या गलत होगा, बिकॉज अपने मन का चलता है, है ना। रोज़ नए नए नियम आ जाते हैं। फिलहाल इसको वो बच्चे देख लिए रहे हैं, देन हम दूसरे नोटिफिकेशन पे आते हैं। ये बट ऑब्वियस है, आप लोग, अ, cgdme की वेबसाइट पे लॉगिन कर रहे हैं क्योंकि इन्होंने पहले जो, अ, शेड्यूल दिया था उसके अकॉर्डिंग 23 तारीख से Mop up round स्टार्ट हो जाना चाहिए था उसकी चॉइस फिलिंग, परंतु ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि यहाँ पे अभी तो सेकेंड राउंड की ही काउंसलिंग चल रही है। जब तक सेकेंड राउंड की काउंसलिंग पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हो जाती, फिर जो वैकेंट सीटों का जो डेटा है, कितनी सीटें खाली हैं, किस कैटेगरी में खाली हैं, उसके आधार पर ही अगले राउंड में हम जाएंगे। तो पेरेंट्स और स्टूडेंट्स को भी इतना समझदार होना चाहिए। आप बार-बार कमेंट बॉक्स में या मैसेज के थ्रू या किसी से भी पूछ रहे हैं कि सर Mop up round क्यों स्टार्ट नहीं हुआ, Mop up round क्यों नहीं स्टार्ट हुआ। भाई पहले सेकेंड राउंड कंप्लीट होगा उसके बाद ही Mop up round चालू किया जा सकता है। तो अभी तो लफड़े सेकेंड राउंड के ही चल रहे हैं जिसमें बच्चे भयंकर तरीके से परेशान हैं, है ना।
तो इन्होंने जो शेड्यूल फ़िलहाल दिया हुआ है, नया रजिस्ट्रेशन कोई नहीं होने वाला है, ना तो Mop up round में ना ही Stray Vacancy Round में। अब टाइम ड्यूरेशन जो है इनके लिए कम हो गया है। अब चॉइस फिलिंग ये 26 से 27, मतलब देखो रात को चलेगी, 26 तारीख से, 26 सितंबर से रात को 8 बजे चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगी और 27 तारीख को सुबह 10 बजे तक चलेगी। मतलब इस रात को ही आपको चॉइस फिलिंग करना है अगर आप Mop up round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो। ध्यान रहे 27 तारीख को सुबह 10 बजे तक, मतलब एक दिन का भी समय नहीं है, 24 घंटे का भी समय नहीं है चॉइस फिलिंग के लिए। सीट अलॉटमेंट का जो प्रोसेस है 27 तारीख को ही होगा और रिजल्ट भी 27 तारीख को ही ये पब्लिश करेंगे Mop up round का। स्क्रूटनी के प्रोसेस के लिए आपको 2 दिन दिया गया है, 28 और 29 का। एडमिशन के लिए भी 2 ही दिन है, 28 और 29। खास करके मैंने कहा जो अदर स्टेट के बच्चे जो मैनेजमेंट कोटा के थ्रू एडमिशन लेना चाहते थे या लेने में इच्छुक थे, तो अब उनके लिए इन्होंने एक बड़ी दिक्कत खड़ी कर दी है, क्योंकि लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट इनके पास काफ़ी सारे हैं। प्लस इन बिटवीन that आप भले कह रहे हो कि गौर, अ, सारे अवकाश दिवस जो हैं कार्य दिवस होंगे, वर्किंग डेज होंगे, आप मेडिकल को, आपकी इतनी ही शक्ति है कि आप मेडिकल कॉलेज को ऑर्डर दे के खुलवा सकते हो। क्या आप कोर्ट खुलवा सकते हैं? क्या आप बैंक खुलवा सकते हैं संडे को? आप बताइए, है ना। तो और या तो फिर आप कुछ ऐसे नियम भी बताइए कि आप उन सब चीज़ों के लिए डॉक्यूमेंट के लिए समय दें। अच्छा, इसके बावजूद भी एडमिशन होगा प्राइवेट कॉलेज में। आप नोटिस करिएगा, एक भी सीट, भले पिछले साल गवर्नमेंट कॉलेज की सीट बर्बाद कर दी थी डीएमई ने, लेकिन प्राइवेट कॉलेज की सीटें फुल हुई थी पूरी, क्योंकि जिनकी सेटिंग है, मैं तो स्पष्ट कहता हूँ, जिनको पहले से ही पता है कि भाई 20-25 लाख रुपए, 30 लाख रुपए उन्होंने एक्स्ट्रा दे के रखे हुए हैं, तो आप तो कुछ डॉक्यूमेंट भी मत दीजिए, बस डीएमई से एक अलॉटमेंट लेटर ले जाइए अपने नाम से, बाकी आप घर जाइए, दिवाली दशहरा मनाइए, डॉक्यूमेंट आराम से देते रहिए, कॉलेज वाले आपको ऐसे ही परमिट कर देंगे। लेकिन हाँ, जिसकी सेटिंग नहीं है, जो चाहता है कि ईमानदारी से डीएमई के सिर्फ अलॉटमेंट लेटर के बेसिस पर और सारे डॉक्यूमेंट ईमानदारी से बनवा के कंप्लीट करके एडमिशन ले ले, तो उसको तो 2 दिन में एडमिशन लेना संभव नहीं है। तो मेन जो उद्देश्य था काउंसलिंग को डिले करने का वो यही था कि लास्ट मोमेंट पे जब काउंसलिंग को ले जाएँगे तो सिर्फ प्राइवेट कॉलेज में उन्हीं बच्चों का एडमिशन हो पाएगा जिन, जिन्होंने प्राइवेट कॉलेजेस में एजेंट के थ्रू या दलालों के थ्रू पहले से ही सेटिंग करके रखी हुई है। तो बस हो गया, इनका ऑब्जेक्टिव पूरा हो गया। अब इसमें बंटवारा बाद में करेंगे, जो बंटवारा होता है, जो अमाउंट है या जो कुछ भी है उसका बाद में करेंगे। तो उसके बाद फिर Stray Vacancy Round है, Mop up round में के बाद Stray Vacancy Round है। इसके लिए इन्होंने दिया है कोई चॉइस फिलिंग नहीं होगा, कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, 29 से को ही आपको Stray Vacancy Round होगा, है ना। क्या है, रिजल्ट पब्लिश होगा Stray Vacancy Round का 29 को, 30 को ही आपको एडमिशन एक ही दिन में सब कुछ कंप्लीट कराना है, स्क्रूटनी, एडमिशन सब वाट एवर, है ना, सारा कुछ क्या है आपको कंप्लीट कराना है, ठीक है। सेवन पी एम तक कर सकते हैं, 11 से 7 तक ही, और 11 से है ना 8 बजे तक आप एडमिशन करवा सकते हैं। ऐसा इन्होंने शेड्यूल दिया हुआ है। तो ये आम जनता के लिए नहीं है, ये विशेष लोगों के लिए है। और वो विशेष लोग ठीक है, चलो अच्छी बात है, पब्लिक डिमांड करती है कि ऐसा होना चाहिए तो ऐसा होता है, डीएमई पूरा सहयोग करता है भ्रष्टाचार में।
है ना। अब चाहे वो संलिप्त हो या ना हो, या कोई एक व्यक्ति संलिप्त हो, ज़रूरी नहीं है, मैं सब पे आरोप नहीं लगा रहा हूँ, नब्बे परसेंट लोग अच्छे भी हो सकते हैं, लेकिन उनको आइडिया ही नहीं होता है कि क्या हो रहा है और क्या किया जा रहा है। लास्ट में जो दोष है वो दे दिया जाता है कंप्यूटर को, है ना, जैसे इस बार भी दे दिया गया है, शायद ये वो नोटिफिकेशन है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कारण या जो भी है टेक्निकल इशू है ना, तकनीकी, भाई साहब थोड़ा आप उधर चले जाएं, <clears throat> technical issue के कारण ऐसा हुआ है, ऐसा बोला गया है, बाद में उसको सुधारा गया है। आप इस नोटिफिकेशन को पढ़िएगा तो जो भी गलती सेकेंड राउंड में हुई है, मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं कि यही गलती वो एक महीने पहले करके दिखाते हैं तो लोग उनको हाई कोर्ट तक घसीट के ले जाते हैं, लेकिन अब क्योंकि समय है नहीं, अपने एडमिशन पे बच्चे ध्यान दें या उनको कोर्ट कचहरी के चक्कर कटवाएं, तो ये त्रुटिवश, ऐसी क्या त्रुटि भाई, पहली बार काउंसलिंग करा रहे हो क्या? डॉक्टर होने के नाम पे ना तुम लोग जितने भी डीएमई में बैठे हुए हो, धब्बा हो, एक काला धब्बा। आप सोचो उन्हीं बच्चों का भविष्य खराब कर रहे हो तुम लोग जो भविष्य में डॉक्टर बनने वाले हैं, है ना। तो वाकई में कभी मुझे तो ये नहीं समझ में आता कि तुम लोगों को नींद कैसे आती होगी, इतना सब कुछ करने के बाद चैन से सोते कैसे होगे तुम लोग, है ना। तो ये चीज़ें हैं, इसे आप पढ़िएगा, मैं पूरा डिटेल नहीं पढ़ने वाला हूँ। अगर कोई इसमें चीज़ नहीं समझ में आने लायक है तो मुझे ऐसा नहीं लगता, क्लियरली इन्होंने कर दिया है, सुधार दिया है, है ना, एक मीटिंग वीटिंग लेके। पर मेरे को एक बात ये नहीं समझ में आती कि जब हर साल आप काउंसलिंग कराते हैं और यही गलती करते हैं, गलती नहीं है ये पूरी सोची समझी साजिश है जिससे कि काउंसलिंग को लास्ट मोमेंट तक बस सिर्फ और सिर्फ क्या करना है कि आप कितने लास्ट तक ले जा सकते हैं, क्योंकि समय पे अगर तय समय पे हो जाएंगी तो एक मेरिट वाले बच्चे भी डॉक्यूमेंट बना के वो एडमिशन प्राप्त कर सकेंगे, लेकिन लास्ट मोमेंट पे जब होगा, आप मुझे बताइएगा ज़रा, मैं ये जानना चाहता हूँ कि जिन डॉक्यूमेंट्स को बनाने में तीन से चार दिन लगते हैं Stray Vacancy Round में, छुट्टी के दिन में, और एक दिन में वो डॉक्यूमेंट कैसे बन जाता है और वो कैसे प्राइवेट कॉलेज वाले वो एडमिशन ले सकते हैं, उसको आप लाइव कर दो ना, लाइव कर दो मतलब सब लोग, बाकी लोग भी देखें और सीखें, ताकि अगले साल वो जब वो पार्टिसिपेट करें काउंसलिंग में तो उनको भी समझ में आ जाए कि इस तरीके से एक दिन में एडमिशन हो सकता है। तो लोग फिर कई दिनों तक परेशान क्यों होते रहेंगे, एक दिन मूत्र जाँच कराएंगे, एक दिन खखार जाँच कराएंगे, एक दिन मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाएंगे, एक दिन डीडी बनवाएंगे, एक दिन फलाने ढेमका। तो डीएमई को ये सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट करना चाहिए। जो भी व्यक्ति बैठा हुआ है वहाँ पे और इन सब चीज़ों को बहुत ही शातिर तरीके से ऑपरेट कर रहा है, जिसकी भनक ना तो गवर्नमेंट को लग रही है ना तो किसी और को लग रही है। और हर साल आप देखो, पिछले साल तो कितनी बड़ी बात हुई थी कि बाईस सीटें जो हैं वो लैप्स हो गई थी Chandulal Chandrakar government medical college की। इनकी औकात नहीं है कि एक भी सीट ये गवर्नमेंट की ला सकें या किसी गवर्नमेंट कॉलेज की इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ को बढ़ा के उसको एक मान्यता दिला सकें, लैप्स कर देते हैं।
दूसरी चीज़ ये है कि जिन भी बच्चों ने, है ना, कहना चाहिए ऑलरेडी फ़र्स्ट राउंड में प्राइवेट कॉलेज को छोड़ दिया था, एडमिशन नहीं लिया था, सेकेंड राउंड में उनको वही कॉलेज अलॉट करने का क्या औचित्य बनता है? बार बार आप नियमों की दुहाई देते हैं, हर बार जब नोटिफिकेशन आता है तो उसमें ये लिखा रहता है कि काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग लेने से पहले <clears throat> नियमों का अध्ययन कर लें। आप विश्वास नहीं करेंगे, मैं अब मैं खुद की काउंसलिंग नहीं कर रहा हूँ, मैं उन्हीं बच्चों की मदद कर रहा हूँ जिनको मैं जानता ही नहीं हूँ, ठीक है। मैक्सिमम आप लोग जिन्हें मैं पर्सनली नहीं जानता हूँ, हो सकता है कि कुछ मेरे पढ़ाए हुए बच्चे भी ये वीडियो देखते हों, but most of the time वो मुझसे डायरेक्ट सीधे संपर्क कर लेते हैं, या फिर क्लासरूम में जब मैं पढ़ाते रहता हूँ तो बहुत सारी चीज़ें इनसे संबंधित मैं उनको बता देता हूँ। तो ज़्यादातर उन लोगों की हेल्प हो रही है जिन्हें मैं पर्सनली नहीं जानता। कहने के लिए बहुत सारी बातें हैं, चलिए देखते हैं कि सब कुछ अच्छा हो, फाइनली सबके साथ सब कुछ अच्छा हो, और जो डिज़र्विंग कैंडिडेट हैं, जो छात्र हैं, उन्हें उनके पसंद का कॉलेज मिल जाए, ठीक है, होप फॉर गुड, ठीक है। और एक एक और इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे कि प्राइवेटाइजेशन की जैसे बात होती है तो इन्हीं सरकारी नल्लों के कारण मैं हमेशा प्रमोट करता हूँ कि चीज़ों का ना प्राइवेटाइजेशन ही हो जाना चाहिए। मतलब इनको तो लात मार के निकाल दो जॉब से, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। प्राइवेट कंपनी को दे दो, ठीक है, हज़ार रुपये काउंसलिंग फ़ीस की जगह दो हज़ार लेंगे, तीन हज़ार लेंगे, बस इतना ही डिफरेंस आएगा ना। आप दो हज़ार तीन हज़ार का रोना रोते रहोगे, सप्ताह भर से जब भटक रहे हो आप, है ना, जगदलपुर से, कांकेर से, राजनांदगांव से लेके वहाँ से वहाँ, कभी यहाँ रिलीविंग ले रहे हो, कभी वहाँ ज्वाइनिंग दे रहे हो, वहाँ पता चल रहा है कि अरे तुम्हारा तो पहला ही कॉलेज अभी भी है। तो इन सब चीज़ों से तो अच्छा ही है ना कि मन की शांति होगी, मन का सुकून होगा और काउंसलिंग का प्रोसेस जो है ट्रांसपेरेंट रहेगा, है ना। तो इसीलिए प्राइवेटाइजेशन ना बहुत ज़रूरी है इस देश में कि खास करके ऐसी संस्थाओं का जो बिल्कुल नल्ले हो चुके हैं, सिर्फ नाम के हैं, काम के बिल्कुल नहीं हैं, उनको बिल्कुल उसके काम को छीन लिया जाए, को प्राइवेट और इनको रिटायरमेंट पेंशन वेंशन दे के भगा दो, ठीक है, और इनको प्राइवेटाइजेशन कर दो, मतलब इनका किसी प्राइवेट, किसी जेन्युइन फेयर इंस्टीट्यूट को दे दो जो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तरीके से काउंसलिंग करा सके। हो सकता है कि भविष्य में इनको अगले साल मतलब कॉमन काउंसलिंग होगी तो इनको काउंसलिंग कराने का मौका नहीं मिलेगा, तो सोचे होंगे कि इस बार आखिरी मौका है तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा माल समेट लिया जाए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं बात करने के लिए, चिढ़ होती है, गुस्सा आता है, परंतु है ना, ठीक है, चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Thank you.